हेलो एवरीवन, आपका इस चैनल में सभी लोगों का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सभी लोग और कैसी चल रही है आपकी तैयारी? तो बहुत दिनों बाद मिलते हैं इस अवतार में, तो होप आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। RBI assistant के लिए आज के इस सेशन में हम देखने वाले हैं एक छोटा सा Puzzle. जैसे कि आप सभी को पता है, Puzzle वाला एक ऐसा सेक्शन है जो सबकी सबसे ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने में आपकी हेल्प करेगा, चाहे वो प्री एग्जाम हो, मेंस एग्जाम में तो बनते ही नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़े Puzzle हो जाते हैं, लेकिन फिर भी, अ, जो छोटे लेवल के क्वेश्चन है वो बन जाते हैं। तो Puzzle की प्रैक्टिस आपको बहुत ज़्यादा मतलब हेल्प करने वाला है। तो Puzzle आज हम देखने वाले हैं। RBI assistant है तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है, तो इसके हिसाब से आप उसका पेपर का जो लेवल है उस क्या रहेगा वो आप जज कर सकते हो, अंदाज़ा लगा सकते हो। तो बहुत ही छोटे-छोटे पजल्स आते हैं और बहुत ईजीली दो मिनट से कम समय में आप पाँच मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। दो मिनट के अंदर ही अंदर आपका Puzzle भी बन जाएगा और जो पांच क्वेश्चंस होते हैं वो भी आप सॉल्व कर लेंगे। तो हम यहाँ पे एक छोटा सा Puzzle है उसको सॉल्व करेंगे एंड then ये जो पांच क्वेश्चंस है उसको भी सॉल्व करके मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाली हूँ। तो अगर आपने चैनल पर को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा। तो without wasting any time let's start the session. तो हमारा जो है आज छोटा सा एक Puzzle है, जैसे कि हम पढ़ते हैं, चलिए। तो A B C D E F J H K, और हाँ मेरा इंट्रो तो रह गया। मेरा नाम है Sharda Kapse, welcome to the channel Excess for Success where quality matters. Start करते हैं। A B C D E F J H K, okay, जितने भी पर्सन हैं यहाँ पे, okay, are sitting around a circle. अब सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट हमको देखना है कि कितने पर्सन्स हैं। मेनली क्या होता है कि आठ लोग होते हैं, सबसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो कॉमन है, जो मोस्ट कॉमन है वो आठ लोग होते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या हो जाता है, नौ भी दे दिया जाता है, दस भी दिया जाता है, ऑड नंबर जो होते हैं हमारे वो भी दे दिए जाते हैं। हम लोग, अ, क्या करते हैं कि चलो जैसे हमको ज़्यादा हमारे दिमाग में ये बात एक फिट होती है कि चलो आठ लोग हैं तो हम लोग फटाफट ड्रॉ कर लेंगे, ऐसे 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 करके आठ लोग बना देते हैं। लेकिन बाद में जब हम क्वेश्चन देखते हैं, अरेंज करते हैं, अरे यहाँ पे तो ज़्यादा हो जाता है। मतलब समझ रहे हैं मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ आपको। होते यहाँ पे नौ या दस लोग होते हैं, लेकिन हमको ऐसा लगता है क्योंकि हमने ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस किया होती है, जो 99.99% जो पजल्स होते हैं वो आठ लोगों का ही होता है। तो हम सोचते हैं कि चलो आठ ही लोग हैं और हम लोग फटाफट ड्रॉ करते हैं, उसके बाद पजल्स पढ़ते हैं, स्टेटमेंट वगैरह, और हम बनाना स्टार्ट कर देते हैं। बाद में हम देखते हैं अरे एक बंदा तो रह गया यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे आठ नहीं यहाँ पे नौ लोगों की सिटिंग होती है। ये बहुत बार होता है। तो आपको क्या करना है, एकदम कोई भी रिस्क नहीं लेना है यहाँ पे। पता चला आपने पूरा Puzzle बना लिया, एक बंदा कम पड़ रहा है, तो इसका मतलब आपको फिर से अरेंज करना पड़ेगा, फिर से Puzzle बनाना पड़ेगा। तो इससे बेटर ये है कि स्टार्टिंग से ही आप सावधानी पूर्वक उस क्वेश्चन को करें और सॉल्व करें, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सावधानीपूर्वक यानी कि, कि हमको देखना है, भले आपको पता है कि आठ है लेकिन फिर भी आपको ये काउंट करना है। अगर वहाँ पे दिया है कि एट पर्सन आर सिटिंग, जैसे यहाँ पे दे दिया जाता है A B C D F G H I, मतलब एच तक, उसके बाद eight person sitting in circle, ऐसा अगर एट परसेंट दिया है तो कोई बात नहीं है क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे एट मेंशन किया है। लेकिन यहाँ पे अगर जैसे एट नाइन टेन अगर ऐसे मेंशन नहीं किया है तो उस केस में आपको क्या करना है, उस केस में आपको काउंट करना है। जैसे यहाँ पे एट नाइन टेन ऐसा कुछ भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन हमको एडिशनल नहीं दिया है तो हमको क्या करना है, डायरेक्ट यहाँ पे आठ का ड्रॉ नहीं करना है, ठीक है। ये एकदम रॉन्ग हो जाएगा आपको। एकदम बेसिक से मैं आपको बता रही हूँ कि आपको कौन सी सावधानी, कौन सा मतलब हाँ केयरफुली आप उसको करेंगे एग्जाम में, ठीक है। तो one two three four five six seven eight nine, देखा नौ लोग हैं। अगर आप देखते कि चलो आठ है तो आप बना लेते, बाद में आपको पता चलता है अरे यहाँ पे तो नौ लोग हैं, यानी कि फिर से Puzzle आपका खराब हो गया। तो यहाँ पे नौ लोग हैं, are sitting around a circle facing the centre, ठीक है। तो हम नौ लोग हैं तो नौ लोग के हिसाब से सर्कल के हिसाब से यहाँ पे बैठे हो ना, तो हम लोग क्या करेंगे, नौ बना लेंगे, one two three four five six seven eight and nine, ठीक है, ओके। अगर आप एडिशनल और एक बनाना चाहते हैं यानी कि सात बाय सात इसको भी सॉल्व करेंगे और इसको भी सॉल्व करेंगे। Puzzle को सॉल्व करने का सबसे बेस्ट तरीका यही है कि एक ही Puzzle पे आप डिपेंडेंट ना रहे। Puzzle इन द सेंस कि जो हमारा फर्स्ट केस होता है उसी को आपके मतलब हाँ इसी में हमारा बन जाएगा। वैसे ये RBI assistant का है यानी कि इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम हो गई, लेकिन फिर भी मैं बोल रही हूँ आपको फ्रॉम द स्टार्ट आपको केयरफुली सॉल्व करना है। बाय चांस कभी कभी क्वेश्चंस क्या होते हैं, हम लोगों को क्या लगता है कि चलो क्वेश्चन छोटा है यानी कि ज़्यादा हार्ड नहीं होगा। एक जो फर्स्ट हमारा स्टेटमेंट होता है यानी कि जो फर्स्ट हम सॉल्व करने के लिए Puzzle लेते हैं उसी में हमारा बन जाएगा, हमको ऐसा लगता है। लेकिन कभी-कभी जो छोटे पजल्स होते हैं ना वो ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, उसके अंदर ज़्यादा मिस्टीरियस घुमा फिरा के क्वेश्चन दे दिया जाता है, पॉसिबिलिटी बनने के चांसेस उसमें भी होते हैं। तो हमको क्या करना है, एक को ही लेके नहीं चलना है। जैसे हमारा Puzzle बनाने का जो मेन होता है मतलब एक आइडिया, एक क्लू बोलो तो वो यही होता है कि सात बाय सात आपको दो ही लेके चलना है। सपोज अगर एक की पॉसिबिलिटी नहीं बनी तो हम दूसरे के साथ में चलेंगे, ठीक है ना। तो इस हिसाब से आपको दो बनाना है, भले वो कितना भी छोटा है, क्योंकि आपको कोई भी रिस्क नहीं लेना है। इतना क्लियरली कोई नहीं बताएगा पूरे यूट्यूब पे, मैं चैलेंज के साथ में आपको बोल सकती हूँ। फ्रॉम द स्टार्ट मैं आपको बहुत क्लियरली बता रही हूँ कि आपको क्या-क्या ध्यान रखना है एग्जाम में, ठीक है। तो one two three four five six seven eight nine, ठीक है, नाइन हो गया, नाइन हो गया। ये हमने एडिशनल लिया है ताकि अगर इसमें नहीं बना तो इसमें तो बन ही जाएगा। वैसे Puzzle का लेंथ छोटा है तो बन जाएगा, लेकिन फिर भी हम सिक्योरिटी के लिए एक ड्रॉ कर लेते हैं, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। उसके बाद facing the centre and then फेसिंग द सेंटर है, यानी कि इनसाइड मूव करके बैठे हैं, ये, ये आपको पता ही होगा शायद। तो ऐसे अगर नहीं भी करेंगे तो ही कोई इशू नहीं है, क्योंकि फेसिंग द सेंटर है तो इसमें कोई ज़्यादा ये नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ से हमारा स्टेटमेंट हो रहा है F is four to right of A. F क्या है, ए के फोर टू राइट में है। अच्छा, अब ए कुछ भी हमको नहीं बोला है तो मैं क्या कर देती हूँ, यहाँ पे साइड में लिखने की बजाय मैं इसके अंदर ऐड कर देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे पोजीशन एफ कहाँ है, ए कहाँ है, हमें कुछ भी नहीं पता है। तो मैं एक काम कर सकती हूँ, अगर आप चाहे तो यहाँ पे साइड में लिख सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली जो डायग्राम है हमारा उसके अंदर आप पुट कर सकते हैं। तो मैं प्रिफर करूंगी कि मैं डायरेक्टली पुट कर दूंगी यहाँ पे F is four to right of A, ठीक है, यानी कि ए के राइट में फोर्थ राइट में एफ बैठा है, तो one two three and fourth right में एफ बैठा है। यहाँ पे ए है one two three and fourth right में यहाँ पे एफ बैठा है, तो मैंने यहाँ पे कर लिया, ठीक है। उसके बाद ए, उसके बाद क्या किया, ए कॉमा लगा है, then who is third to right of B. अब ए के बाद अगर हु वहां पे उन्होंने मेंशन किया है, ए के बाद हु अगर मेंशन किया है तो वो हु जो है वो किसके लिए यूज हुआ है, क्या ए के लिए यूज हुआ है या फिर एफ के लिए यूज हुआ है। देखिए ध्यान में दीजिए थोड़ा सा, जो अगर कोई भी यहाँ पे नाम है किसी भी पर्टिकुलर पर्सन का और उसके बाद अगर हु दिया है तो ये जो हु है वो ए के लिए डिनोट हुआ है। जो हु है ना ये ए के बारे में बता रहे हैं कि ए जो है, आप सिंपली अगर आपको ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं चाहिए, ठीक है, ज़्यादा दिमाग की खिचड़ी नहीं करनी है, दिमाग का दही नहीं करना है आपको, तो आप सिंपली हु की जगह ए आप यहाँ पे पुट कीजिएगा, ठीक है। जो ए यानी कि जो इसके पहले जो बंदा है जिसका नाम है ए है, जेड है, जो भी है वहाँ पे, तो उसका हु को हटा के आपको ए लिखना है, ज़्यादा अगर नहीं करना है आपको, परेशान नहीं होना है तो। उसके बाद में अब सिंपली आप पढ़ लीजिएगा स्टेटमेंट क्या है दिया है, A is third to right of B, हो गया आपका सिंपल फॉर्म में, यही करना है आपको। तो A is third to right of B. अब ए जो है वो क्या है, बी के राइट में है, तो अगर मैं बी को यहाँ प्लेस करती हूँ ना तो first right, second right, then third right हमारा ये बनेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे भी बना लूंगी फर्स्ट सेकेंड थर्ड, जो इसके अंदर बनाऊंगी वो इसके अंदर भी बनाऊंगी मैं, ठीक है। मैं पॉसिबिलिटी साथ में लेके चल रही हूँ, ओके। उसके बाद who is third to right of B, चलो यहाँ तक बन गया। उसके बाद K is four to the left of B. अब क्या बोल रहा है के के बारे में कि वो बी के फोर टू लेफ्ट में है, तो बी हमारा ऑलरेडी यहाँ पे, तो राइट तो हमारा ये हो जाएगा, लेफ्ट यहाँ हो जाएगा, तो वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे हमारा के आ जाएगा, वन टू थ्री फोर, देखिए के हमारा यहाँ आ जाएगा, यानी कि बी के फोर्थ लेफ्ट में के बैठा है, तो first left, second left, third left and fourth left, first second third fourth. I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, यहाँ तक हो गया। एंड अब third to right of D, अब एंड के बाद ये third to right of B किसके बारे में बता रहा है, के के बारे में बता रहा है या बी के बारे में बताया। अब देखिए यहाँ पे क्या है, K is four to right left of B, ठीक है। तो के के, के के बारे में ये बता रहे कि के जो है वो बी के फोर्थ लेफ्ट में है, और एंड को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, और बोलते हैं, और बोलते हैं ना, यानी कि, कि के के बारे में ही बता रहे कि K is four to left of B, K जो है बी के फोर्थ लेफ्ट में है और राइट और third to right of D, यानी कि के के बारे में बता रहा है कि के जो है बी के फोर्थ लेफ्ट में है और डी के थर्ड राइट में है। कौन? के, यानी कि ये जो एंड के बाद ये जो डिनोट किया है वो के के बारे में हमको इंफॉर्मेशन बता रहा है। तो डी के third to right of D, यानी कि के क्या है, डी के थर्ड राइट में है, तो के यहाँ पर है। तो अगर मैं डी को यहाँ पुट करती हूँ ना, तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड राइट हमारा ये हो जाएगा। फिर से मैं डी को यहीं पुट करना पड़ेगा मुझे, तो first right second right third right मेरा ये हो जाएगा। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। आप इतने दिनों से प्रैक्टिस कर रहे हैं तो मुझे इतना डिटेल में समझाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं सोच रही हूँ कि अगर कोई ऐसा, अ, जो नया कैंडिडेट है और फर्स्ट वीडियो अगर यही उठा लेता है तो उसको भी थोड़ा अच्छे से क्लियर होना चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन कर रही हूँ। अगर आपको अच्छे से आता है तो वेल एंड गुड, आप, अ, जल्दी जल्दी सॉल्व कीजिएगा उसको, और क्या, ठीक है। सी इज यहाँ तक हो गया, उसके बाद C is third to the right of H. C जो है एच के थर्ड राइट में है, ये हमारा सी, एच के first second and third right में है सी। चलो ये मैंने लिख लिया। ये मैंने क्यों लिखा, डायरेक्टली पुट क्यों नहीं किया, क्योंकि इसके अंदर दोनों में से किसी एक को तो होना चाहिए ना जिसके साथ हम लिंक कर सकें। कड़ी से कड़ी कब जुड़ती है, मैंने इसमें डायरेक्ट क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे देखो ए था, एफ था और यहाँ पे बी था, फिर जो था देखो के और बी का फिर से रिलेशन, यानी कि बी ऑलरेडी यहाँ पे, फिर बी और के के साथ, मतलब मैंने लिंक जोड़ा उसके अंदर। Puzzle यानी कि क्या होता है, Puzzle यानी कि लिंक से लिंक जोड़ना, बस और कुछ नहीं है Puzzle. तो आपको अगर लिंक जोड़ना आ गया दो पर्सन्स के बीच में, दो चीज़ों के बीच में समझ के, तो आप आसानी से Puzzle solve कर सकते हो। मैंने यहाँ पे क्यों लिखा, क्योंकि इतने जो जितने भी लोग बैठे हैं इसके अंदर ना एच है ना सी है, कोई भी कॉमन पर्सन नहीं है, तो मैं किसके साथ में लिंक जोड़ूंगी, इसीलिए मैंने क्या किया, इसको साइड में लिख लिया। सेम यही तो पैटर्न है यहाँ पे, तो सेम नहीं है इसीलिए मैंने यहाँ पे साइड में लिख लिया। उसके बाद E is second to left of J, अब J भी नहीं है E भी नहीं है, तो मैं सिंपली उसको भी यहाँ पे लिख लूंगी ऐसे कि E जो है हमारा J के फर्स्ट लेफ्ट एंड ये सेकेंड लेफ्ट में है, E जो है सेकेंड लेफ्ट ऑफ J। चलो ये दो चीज़ें थी वो मैंने लिख लिया। अब इन्हीं को पुट करना है मुझे, तो मैं लिख देखती हूँ क्या करना है मुझे।
देखो ई और जे जहां पर भी होंगे उनके बीच में एक पर्सन होगा, ठीक है। अगर मैं ई यहाँ पे लेती हूँ तो क्या जे यहाँ आएगा? नहीं आएगा। ई यहाँ लेती तो जे आ सकता है, ई यहाँ लेती तो जे आ सकता है, मतलब ई जे यहाँ आ सकता है, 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 मतलब कहीं पे भी आ सकते हैं। यानी कि चार पॉसिबिलिटी बन रही। चलो जाने दो, जब चार पॉसिबिलिटी बना रहे तो थोड़ी ना पॉसिबिलिटी बनाते देखेंगे, तो हम पॉसिबिलिटी हमको मिनिमम करना है, मिनिमाइज करना है, कम से कम करना है। तो मैं इसको छोड़ के जब इसको उठा रही हूँ मैं इन दोनों स्टेटमेंट में से, तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो रहा है ई और जे को। तो मैं एक काम करती हूँ, एच और सी को उठाती हूँ। तो पहले देखती हूँ एच और सी कहाँ पे बैठ रहे हैं। अगर एच और सी है तो दोनों दो के बीच में दो का दो दो पर्सन होने चाहिए। अगर एच है यहाँ पे तो वन टू थ्री करके सी नहीं होगा, एच यहाँ पे तो वन टू थ्री करके सी यहाँ आना चाहिए, यानी कि नहीं, यानी कि एच और सी यहाँ पे आएंगे ही नहीं, एच और सी यहाँ पे आएंगे नहीं। फिर उसके बाद अगर एच और सी यहाँ आता है, एच यहाँ, एच और सी यहाँ पे आएगा तो वन टू थ्री यानी कि दो पर्सन छोड़ के एच सी यहाँ आना चाहिए, या फिर दो पर्सन छोड़ के एच सी यहाँ आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो बी बैठा है, यानी कि एच सी यहाँ पे भी नहीं आएंगे। Then कहाँ आने चाहिए? तो बस दो ही प्लेस बच रही है एच और सी के लिए, तो हमारा एच और सी यहाँ पे आएगा या फिर एच और सी हमारा यहाँ पे आएगा। वो मैंने स्लैश करके लिखा है। क्यों लिखा है? क्योंकि एच और सी के बारे में हम अभी आगे देखने वाले हैं। तो वैसे अगर पोजीशन अगर वहां पे नहीं बताता, केवल दो पर्सन है एच और सी के बारे में अगर ऐसे बोलता तो हम ऐसे करके स्लैश करके लिखते, लेकिन यहाँ पे हमको इंफॉर्मेशन दी है कि एच के थर्ड राइट में सी है, तो एच मेरा यहीं पे होगा ना। अगर एच मेरा यहाँ पे होगा तो यहाँ के मेरा first right, second right and third right मेरा सी यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अगर एच अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपके राइट में तो ये हो जाएगा, लेकिन वो लेफ्ट में हो जाएगा, तो एच यहाँ पे नहीं आएगा, मेरा एच यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ई और जे आने चाहिए, तो डेफिनेटली ई और जे के लिए यही दो पोजीशन है, तो यहाँ पे बैठ जाएंगे, लेकिन बैठेंगे कहाँ पे? तो जे के लेफ्ट में ई है। अगर मैं जे यहाँ पे लेती हूँ तो राइट मेरा ये हो जाएगा और लेफ्ट मेरा ये हो जाएगा, यानी कि ई मेरा यहाँ हो जाएगा जे के लेफ्ट में, तो जे मेरा यहाँ पे आ गया, तो जे का राइट ये है और लेफ्ट ई है, और जे के लेफ्ट में ही ई बैठा है, तो ई को मैंने यहाँ पे बैठा दिया और ये हमारा Puzzle यहाँ पे करेक्ट हो गया। वैसे एक ही पॉसिबिलिटी है, लेकिन एक आपको हैबिट होनी चाहिए कि हमको जो पॉसिबिलिटी है, जो Puzzle है, वो पॉसिबिलिटी के साथ में बना। लेकिन अगर आप कॉन्फिडेंट हो, अगर आपने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर ली है तो आप एक पॉसिबिलिटी में बना सकते हैं। लेकिन वो स्टूडेंट्स जो अभी रिसेंटली एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जिनका RBI assistant का एग्जाम जो है प्री का वो फर्स्ट एग्जाम है, तो सबसे ज़्यादा बेस्ट ये है कि आप साथ बाय साथ पॉसिबिलिटी लेके चलें, इससे मतलब आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। चलो हमारा Puzzle तो हो चुका है, हम अब करते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व। ऐसे एग्जाम्स में आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपको Puzzle बनाना है, पहले स्टेटमेंट पढ़ना है, Puzzle बनाना है, उसके बाद जो क्वेश्चंस है उसको सॉल्व करना है, टिक मार्क करना है और पाँच मार्क्स आपके पॉकेट में। चलो क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं हम लोग, ठीक है। क्या दिया है यहाँ पे, first question, who is four to left of D. तो four to left of D कौन है यहाँ पे, देखिए डी यहाँ पे, यानी कि दोनों तो एक ही है, मैंने सेम लिख लिया वैसे वहाँ पे, ठीक है। तो डी के फोर्थ लेफ्ट में कौन बैठा है, देखो डी अगर यहाँ पे बैठा है तो इसका राइट तो ये हो जाएगा, हमको लेफ्ट से पूछा है तो first second third and fourth, fourth left में कौन बैठा है हमारा, एफ बैठा है, तो ये हमारा आंसर हो गया। उसके बाद what is E's position with respect to B, जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, what is E's position with respect to B, यानी कि बी के रिस्पेक्ट से, यानी कि बी के हिसाब से ई का पोजीशन क्या है। तो बी तो यहाँ पे बैठा है, ई यहाँ पे बैठा है, तो उसके हिसाब से first left, second left, third left, ठीक है, तो थर्ड लेफ्ट आएगा। उसके बाद क्या थर्ड लेफ्ट हमारा है, चलो है, ओके। अब इस टाइप के क्वेश्चंस में भी आपको क्या करना है, क्या सावधानी बरतनी है, देखिए क्वेश्चंस को आपके क्या करना है, ऑप्शंस को देखना है, क्या ऑप्शंस में ऐसा दिया है, आइदर फर्स्ट और सेकंड ऐसा दिया होता है कि आइदर फर्स्ट और सेकंड ऐसा दिया होता है, आइदर सेकंड और थर्ड, आइदर ए और बी ऐसा भी दिया होता है। इसका मतलब अब वो कौन से टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, तो उसमें क्या होता है कि जब बी से हम ई का पोजीशन देख रहे हैं ना, तो first left, second left, third left, यानी कि थर्ड टू लेफ्ट आएगा, ओके। लेकिन ये लेफ्ट के हिसाब से, अगर आप राइट के हिसाब से देखते हो तो first right, second right, third right, fourth right, fifth right, sixth right, यानी कि दोनों कंडीशन में हमारा क्या आना चाहिए, एक तरफ से आना चाहिए कि थर्ड टू द लेफ्ट, दूसरा क्या आना चाहिए, सिक्स्थ टू द राइट, यानी कि दोनों तो ऑप्शंस हमारे सही हैं। तो कभी-कभी इस टाइप की देते कि either this one and this one, ऐसा भी होता है। लेकिन हमारे यहाँ पे सिंपल ऑप्शंस है तो हमको एक ही चूज करना है। थर्ड टू द लेफ्ट हमारा है क्वेश्चंस में, आंसर में, तो हमको उसी के साथ में जाना है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा शायद। फिर उसके बाद who is third to right of K, अब के के थर्ड राइट में कौन बैठा है, देखो इस साइड का के यहाँ पे है तो ये राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा। First right, second right, third right, तो थर्ड राइट में कौन बैठा है, जे, तो जे हमारा यहाँ पे है, ये हमारा आंसर हो गया। Fourth, who is immediate right of F, अब एफ यहाँ पर है हमारा, तो उसका राइट क्या है, सबसे ज्यादा Puzzle में कंफ्यूजन ही होता है कि राइट कौन सा है, लेफ्ट कौन सा है। अगर ये आपने समझ लिया तो Puzzle आपके लिए कोई भी बड़ी बात नहीं है। तो राइट ऑफ एफ, तो मेरे अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैंने बहुत ही अच्छे से समझाया है स्टार्टिंग से, मेरे जितने भी पजल्स मैंने कराए हैं उसकी playlist बना दी है, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है।
तो यहाँ पे इमीडिएट राइट ऑफ एफ है, तो एफ का हमारा राइट ये है, यानी कि एफ के इमीडिएट राइट में कौन बैठा है, जे। तो क्या यहाँ पे जे है, तो है, ये हमारा आंसर हो गया। उसके बाद जो फिफ्थ वाला क्वेश्चन है एक बार देखिएगा। फिफ्थ वाला क्वेश्चन क्या है, in which of the following combination is the third person sitting between the first and the second person. यानी कि इसमें ऐसे ऑप्शंस में ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन है जो थर्ड पर्सन है ना, थर्ड यानी कि ये वाला बी वाला, वो फर्स्ट एंड सेकंड के बीच में बैठा है। इसका मतलब क्या है कि जो थर्ड पर्सन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन नहीं, बी वाला जे और एफ के बीच में होना चाहिए, थर्ड पर्सन एच बी और जे के बीच में होना चाहिए। तो हमको अभी चेक करना है, तो क्या बी जे और एफ के बीच में बैठा है? बी जे और नहीं नहीं, बी तो जे और एच के बीच में बैठा है, तो ये तो नहीं आएगा। एच क्या, क्या एच बी और जे के बीच में बैठा है? एच क्या बी और एच जे, बी और जे तो यहाँ पे बी और डी के बीच में बैठा है। क्या सी ए और डी के बीच में बैठा है? क्या सी ए और डी के बीच में बैठा है? नहीं, तो सी तो मतलब साइड में बैठा है। क्या सी के और ई के बीच में बैठा है? क्या सी के और ई के बीच में बैठा है? नहीं, ये तो साइड में बैठा है। क्या एफ ई और जे के बीच में बैठा है? क्या एफ एफ ई और जे के बीच में बैठा? तो ये राइट आंसर है। देखिए एफ जो है ई और जे के बीच में बैठा है, तो ये हमारा जो है राइट आंसर है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सो, आपको कैसा लगा video? I tried my best to make you understand each and every concept very clearly, make it crystal clear. तो आपको कैसा लगा video? Please like share subscribe कीजिएगा, प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye, God bless you all, and don't forget to like share subscribe and comment. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।